नवसकार कैपिटल टीवी देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ बाबिता तीन क्रिशी कानून जिनकी चर्चाए काफी समय से चल रही थी एक बर फिर से चर्चाओं में आ गया है जी हाँ तीन क्रिशी कानून को लेकर किसान जो है 14 महीने से धर्ना प्रदशन करे थे लेकिन अ तो उन्होंने ये भी कहा है कि इस महीने के अंत में संसद में इसमें जो है समवेधानिक प्रक्रिया के तहत जो है इसको रद कर दिया जाएगा लेकिन किसान अभी भी इस पर आडे हुए हैं वो कह रहे हैं हम तब तक नहीं हटेंगे जब तक संसद में इसे पूरी तरह से रद नहीं किया जाएगा इसी पर तमाम जो है बातचीत के लिए मेरे साथ कुछ लोग यहां पर मौजूद है उन्हीं से जानकारी लेते आखिर उनका इन पर क्या कहना है तीन क्रिशी कानून आ चुके हैं और तीन क्रिशी कानूनों पर बातचीत भी चल रही है लेकिन टिकै काम हमारे किसान भाई उने क्या है अंदाता उने क्या है हमारे साथ सो किसानों की सादत इस आंदोलन में हुई है पिछले चोदे महिने से हमारे किसान भाई इस आंदोलन में दिन रात अपने परिवारों को छोड़कर बोर्डर पर पड़े हुए हैं कोई अपनी खूसी से ह तो वो पिचारे किसान अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने देश के हित के लिए, अपने जमीनों को बचाने के लिए यहाँ पर सरकार के खिलाब खड़े हुए थे और कहीं न कहीं ये सरकार आज जो चुनाव पांच परदेशों के अंदर चुनाव आ रहा है ये घबरा गई है मोधी जी की सरकार ये भारते जनता पार्टे की सरकार इन्होंने डर के कारण ये कानून वापसी लेने का एहलान किया है क्रिशी कानून आये हैं तो मोधी जी तो अब एक तरह से बैक फूट पे चले गए हैं कि हाँ ठीक है कि आपकी ही बात मान ले थे क्योंकि वो काफी भावुक भी हो गए थे कल कि जब वो ये बात बोड़े थे कि हम क्रिशी कानून वापस ले रहे हैं उन्होंने साब बोला था कि कुछ किसान हैं जिन्हें हम समझा ही नहीं पा रहे हैं लेकिन एट दा एंड उन्होंने यही किया कि क्रिशी कानून वापस ले लेकिन टिकैत क्यों नहीं हटने के लिए जो है लगातार जो है इस वह अधी सणवाइस सुषाह। कि अपने अपने घर जाईए नहीं पड़ेगा कि अलक्शन की राजनी सब कुछ राजनीटी ऐलक्शन की अलक्शन क्योंकि गाउं में जा के देख लो बढ़ बढ़ा बोल लगा है बाजपा गाउं में अंदर आना वर्जीते कैट तो और जड़ा दिमांड कर रहें एक के बाद एक दिमांड अपनी लेकारे कभी मुआफजे की बात कर दे कभी MSP पे अब गैरंटी की बात कर रहे हैं देखे इतने साल होगा है इसमें किसानों को लड़ते हुए इतने शहादत हो गया इतना सब कोच हो चुका है इतने लोग परिशान हुए ह करेंगे किसी के घर में अगर कुछ खराब हुआ है कि इतने वहां पर चले गए हैं और आप उसके बाद वो कहते हैं कि हम अब वापिस ले लेते हैं तो वह तो कहेंगे ने जी जो नुकसान हुआ है वो तो वापिस करो हमारा राहूल गांदी बहुत जादा टीकेट का साथ योजना के साहते हुए हम को हैसे की दूब认 नहीं चला रहा है को ऊध्तर की को ओड़ा है मेरे साथ मेरे साथra चेह हो गया मुझे इसने यह तो इसने एक बढ़ थे लिए तो आदमी थोड़ा जाग रूख हो गिया है वह बहुत अच्छा गारा पर इनको भी जुक्के अब इनको भी वापे जाना चाहिए यह जुरूर होना चाहिए इनकी तो हिम्मत बढ़ गई है क्या अब अब बहुता बहुता हुँ यह जागर कोई और सरकार होती तो एक बड़ा क्लियर सा मैसेज दे रहा हूँ वो लोग ये कहते, विपक्ष की वज़ा से हम ये कानून वापिस ले रहे हैं, वरना हम तो ये लागू करवा देते हैं, उन्होंने बोला कि कुछ ऐसे लोग हैं, जिनको हम ये नहीं समझा पाए, वो इसलिए नहीं समझा पाए कि उनकी समझ कम है, इस तीनों कानूनों के अं कैसे किसान जो अभी है घेल किसान कभी है, जो अपने घर है किसान को हमें, ने किसान आहा घंको गञा है, मैं बैस्टो के लोग, जो एक्चोल किसान हों महा रहा हृँ है, ठोलैमनी उन्यों। आगों के लोग तो बहुत सारे गुजनाई यहीं यहां हमारे बहुत सारे काम किया हुआ हम तो बहुत हैं लेकिन बहुत सारे लोग ऴन किरिफ तो बहुत सारे लोग था civic सब्सक्राइब को नजर आएंगे कुछी दिनों में एक्जांपल देता हूं आज से कुछ साल पहले अन्ना जी ने एक अंदूलन किया बहुत बड़ा समर्थक था तमाम मेरे भी पोस्ट चलते मैं उनमें डालता गया अन्ना जी का समर्थन करो आम आदमी पार्टी अरे आम आदमी हैं और हमें लोग क्या चाहिए लोग पाल चाहिए कहा है वो और जो लोग सपोर्ट कर रहे थे श्रीमान केजरिवाल जी श्रीमान सिसोधिया जी जो वहां पर अंशन करके बैठ गए अपनी सेहत दिखा दी उन्होंने कि हम जी सिंगल हड़ी हो गए आज वो डबल हड़ी से भी उपर है और वो लोग पाल कहीनी है लेकिन अटिकैद भी जो है अब मुआवज़े की मांग कर रहे हैं कि जितने किसान मरे है उनको मुआवज़ा दिया जाए बिलकुल जितने भी हमारे किसान भाई इस आंदोलन में उनको साधत हुई है मैं परिवार को एक बच्चे को सरकारी नोकरी मिलनी चाहिए मैं पूरी तरह से सरकार से मांग करता हूँ तरह से यह देखा जा रहा है ना कि अपनी राजनीती चमकाने के लिए वो साफ तरुक पर कर रहा है कि हाँ यहां हम नहीं अटेंगा इसी से तो मांसिक्ता दिख रही है कली आप देखिए बहुत सारे वीडियो अपलोड हुए थे कि बॉडर्स पर कुछ बदमाशी करी तो मांसिक्ता इससे क्लियर हो रही है कि यह लोग क्या चाहते हैं अब देखिए वो तो समय ही बताएगा विकौद इस समय ना ही कि मोदी जी को गलत कह सकते ना किसानों को गलत कह सकते तो देखा आपने कि किस तरह से तीन किशी कानून वापस होने के बाद भी आम जनता वो भी समर्तन दे रही है कि सान तो कुछ है कि तीन किशी कानूनों को वापस ले लिया गया है लेकिन जनता भी काफी कुछ है मोदी जी के फैसले से वो कह रही है कि पूरा समर्तन है मोद च्पाट